Hello everyone, welcome और welcome back to my channel. If you are new please subscribe my channel. आज की मेरी video morning skin care routine पर है। ये सब मैं मॉर्निंग में अपनी स्किन पर यूज़ करती हूँ। आज मैं वो सब प्रोडक्ट्स आपको दिखाऊंगी जो मैं डेली यूज़ करती हूँ। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताने वाली हूँ। नाइट स्किन केयर पर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगी, अदरवाइज़ वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी और आप लोग वीडियो को दरमियान में ही छोड़कर चले जाओगे। So if you are interested keep on watching. Morning में सबसे पहले उठकर मैं ह्यूमिडिफायर को ऑन करती हूँ। इससे हवा में एक मॉइस्चर ऐड हो जाता है जो कि हमारे फेस के लिए, हमारे गले के लिए, स्किन के लिए और लिप्स वगैरह के लिए बहुत अच्छा होता है। इसके लोअर पार्ट में मैंने वाटर ऐड किया है। इसके अंदर एक निशान दिया गया होता है, वहाँ तक पानी ऐड करना है। फिर ये एक एसेंशियल ऑयल है, इसके पाँच छः ड्रॉप मैं इसके अंदर ऐड कर देती हूँ और फिर इसको ऑन कर देती हूँ। इसकी बैक साइड पे एक बटन है, उसको ऑन करेंगे तो इसका मॉइस्चर निकलना स्टार्ट हो जाता है भाप की सूरत में। ह्यूमिडिफायर एयर में मॉइस्चर तो ऐड करता ही करता है, फ्लू और कफ में भी आराम देता है। सबसे पहले अपने बालों को अच्छे से पीछे कर लें ताकि बाल आपको इरिटेट ना करें। So the first thing is cleansing. इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ निविया का ओशन अलगाई फेस वॉश। ये जेल बेस्ड फेस वॉश है, कम्बिनेशन स्किन के लिए, sensitive skin के लिए भी बहुत बेस्ट है। ये फेस को डीप क्लीन करता है और स्किन के मॉइस्चर को बैलेंस रखता है। इसके अंदर छोटे छोटे ब्लू कलर के पार्टिकल्स हैं जो स्किन को एक्सफोलिएट भी करते हैं और पीएच लेवल को बैलेंस रखते हैं। This is my second bottle. मुझे ये बहुत पसंद है। ये बिल्कुल भी ड्राई आउट नहीं करता आपकी स्किन को और ये स्किन के नेचुरल ऑयल को ख़त्म नहीं करता। And the next step which I do is icing. Morning में फेस आइसिंग से बहुत ज़्यादा हेल्प होती है, स्पेशली अगर आपकी आइज़ के अराउंड पफीनेस है, फेस पर स्वेलिंग है तो इसको भी रिड्यूस करती है। अगर आपकी स्किन ड्राई और सेंसिटिव है तो मैं सजेस्ट करूंगी कि आप डेली आइसिंग ना करें, वीक में दो से तीन बार इज़ मोर देन एनफ। ये फेस के ब्लड सर्कुलेशन को बूस्ट करती है और ग्लोई बनाती है। After face icing I like to use toner. मैं ओ टू ओ का ये टोनर यूज़ करती हूँ। This is very gentle on the skin. मैं कॉटन पैड पर कुछ ड्रॉप्स लेकर अपने पूरे फेस पर और नेक पर लगाऊंगी। इसकी कोई फ्रेगनेंस नहीं है। ये sensitive skin पीपल के लिए बहुत बेस्ट है। टोनर स्किन के पीएच लेवल को बैलेंस करते हैं। अगर आपकी स्किन पर ओपन पोर्स हैं तो उसके लिए भी ये हेल्प करते हैं। टोनर हमारी स्किन को डीप क्लीन करता है। अगर हमारे पोर्स के अंदर कोई प्रोडक्ट रह गया है, कोई बेस वगैरह जमी रह गई है तो उसको ये डीप क्लीन करता है, अंदर से निकाल देता है और पोर्स को बिल्कुल क्लीन कर देता है और श्रिंक कर देता है। आफ्टर टोनिंग मैं अपने फेस पर मिस्ट यूज़ करती हूँ। मेरे पास गुलाब मिस्ट है। ये स्किन के टेक्सचर को स्मूथ करता है, स्किन को सपल बनाता है और इसको यूज़ करके एक अच्छी सी फीलिंग आती है। ये हर स्किन टाइप वाले यूज़ कर सकते हैं। ये स्किन को हाइड्रेट रखता है और स्किन को glass skin इफ़ेक्ट देता है और ऑयली स्किन वालों के लिए तो एक मैजिक का काम करता है। Next step is to using the serum. ये नियासिनामाइड सीरम है। ये वाइट हेड्स और ब्लैक हेड्स वाली स्किन के लिए बहुत बेस्ट है। ओपन पोर्स को श्रिंक करता है बहुत ही ज़्यादा हाइड्रेटिंग है। वैसे तो मैं मॉर्निंग में सीरम्स यूज़ नहीं करती, लेकिन अगर मैंने यूज़ करना हो तो इसी को करती हूँ। ये फेस को एक glass skin इफ़ेक्ट देता है और जितने भी ओपन पोर्स हैं उनको श्रिंक कर देता है और एक स्मूथ सा टेक्सचर आ जाता है आपकी स्किन पर। इसको मैं अपने फेस पर और गर्दन पर यूज़ करती हूँ। नेक और फेस के लिए सिर्फ दो तीन ड्रॉप्स ही काफ़ी होते हैं। हाथ पर लेकर आपने अपने पूरे फेस पर और नेक पर इसको स्प्रेड कर देना है, तो आप देखेंगी कि फ़ौरन ही आपकी स्किन पर एक ग्लास इफ़ेक्ट आएगा, आपकी स्किन बिल्कुल स्मूथ हो जाएगी। इसके बारे में कहीं भी मेंशन नहीं है कि ये आपकी स्किन को फेयर करता है, लेकिन मैंने यूज़ करने के बाद इस नतीजे पर आई हूँ कि इससे आपकी स्किन भी फेयर होती है। Next step is applying day cream. तो मैं यूज़ करती हूँ न्यूट्रोजीना की रेटिनॉल बूस्ट डे क्रीम। इसके अंदर एस पी एफ फिफ्टीन भी है। इस क्रीम को डेली यूज़ नहीं कर सकते, वीक में सिर्फ दो बार ही कर सकते हैं, क्योंकि ये एक बहुत पावरफुल क्रीम है। जिस दिन मैं इसको यूज़ नहीं करती उस दिन मैं अपना फेस सीरम लगा लेती हूँ। ये क्रीम एजिंग स्किन के लिए बहुत अच्छी है, फाइन लाइंस और रिंकल्स को रिड्यूस करती है और स्किन को पूरा दिन मॉइस्चर रखती है। एंटी एजिंग के लिए ये क्रीम बहुत अच्छी है। अगर आपकी स्किन पर कोई दाने वगैरह पिंपल्स इसको अप्लाई करने के बाद निकल आए हैं पहले एक वीक में, तो इसका मतलब है कि ये क्रीम बहुत अच्छे से काम कर रही है। वैसे तो ये एक बहुत लाइट वेट सी क्रीम है, फेस पर लगी हुई पता नहीं चलता कि आपने कुछ लगाया भी है या नहीं। Next step is applying lip balm. मैं इन दोनों में से एक अप्लाई कर लेती हूँ। कभी मैं लिप बाम भी अप्लाई कर लेती हूँ और कभी लिप टिंट भी कर लेती हूँ। लिप बाम से सारा दिन लिप्स हाइड्रेट रहते हैं। हमारी स्किन की तरह लिप्स पर भी रिंकल्स आते हैं, उनको हाइड्रेट करना भी बहुत ज़रूरी है। मैं वैसलीन का लिप बाम यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी यूज़ कर सकती हैं, इसकी कोई फ्रेगरेंस भी नहीं है और कोई स्टेन भी नहीं है। मेरे पास टफ़ी का ऑर्गेनिक लिप टिंट है, ये मैंने ऑनलाइन ऑर्डर किया था इनकी वेबसाइट से। इसमें और भी शेड्स अवेलेबल हैं, लेकिन मैंने इनमें से पिंक चूज़ किया। इसका टिंट बहुत लाइट है जो कि बहुत नेचुरल लगता है और ये आपके लिप्स को हाइड्रेट भी रखता है। और दूसरी बात, ये ऑर्गेनिक है, लिप्स को डैमेज नहीं करता और हाइड्रेट रखता है। इसको आप अपनी चीक्स पर, चिन पर, नोज़ पर, आइज़ पर, पूरे फेस का मेकअप यानी कि इससे आप कर सकते हैं। इतना लाइट सा टिंट आता है और बहुत खूबसूरत लगता है अप्लाई किया हुआ। इसको आप ब्लशन आई शेड के तौर पर भी यूज़ कर सकती हैं। सुबह के टाइम में, मॉर्निंग में अगर किसी ने जॉब पर जाना है या यूनिवर्सिटी जाना है तो इसका बहुत लाइट सा एक स्टेन आता है जो कि बहुत नेचुरल लगता है। आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो आप इसी से अपना पूरा मेकअप करके जा सकती हैं। ज़्यादा ओवर भी नहीं लगता और हमारा काम भी हो जाता है। लास्ट में मैं अप्लाई करती हूँ सनस्क्रीन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं यूज़ करती हूँ लोटस की ये वाली सनस्क्रीन। ये बहुत लाइट वेट है, वाटरी टेक्सचर है और ये कोई वाइट कास्ट नहीं छोड़ती, बहुत ही अच्छे से स्किन में ऑब्जॉर्ब हो जाती है और स्किन को इवन टोन और ड्यूई बनाती है। मॉर्निंग में सनस्क्रीन अप्लाई करने से आप सन डैमेज से प्रोटेक्ट रहते हैं। इसके अंदर एस पी एफ फिफ्टी है और ये ऑर्गेनिक है, यानी कि स्किन के लिए हार्मफुल नहीं है।
रूल तो आपको पता है कि टू फिंगर रूल से हम सनस्क्रीन अप्लाई करते हैं, इससे कम नहीं, कम अप्लाई करेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं। तो ये हमें सन डैमेज से प्रोटेक्ट रखती है even if you are indoor. So that was the last step of my morning skin care routine. If you are teenager just follow the C T M rule, C cleansing, T toning, M moisturising, और इसके बाद जस्ट सनस्क्रीन अप्लाई करें and you are good to go. ये मेरी honest morning skin care routine थी। आई होप मेरी आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो लाइक कर दें, कमेंट कर दें और शेयर कर दें, और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अनटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़।